हलो दोस्तो कैसे आप सभी दोस्तो सभी महादेब भक्तो को हर हर महादेब दोस्तो मैं हूँ रहुल और आज की इस खास और इंफोर्मेटिव वीडियो में मैं आपको महादेब जी के नगरी कासी में दरसोन और घूमने की जनकारी देने वाला हूँ अगर आप भी कासी घूम गुमने का सही तरीका क्या रहता है यहां पर खाने पीने की क्या वरस्ता रहती है और वीडियो के लाशने बात करने के संपून बजट की तो दोस्तो एटुजेर इंफोर्मेशन के लिए इस वीडियो को लास तक जरूर देखें हम आपको इस वीडियो के मादम से हर चोटी ब इस वीडियो के लिए आपको 25-30 रुपे तक चार्ज करेंगे अगर आप रिजर्ब आटो में जाना चाहते हैं तो 100-100 रुपे तक चार्ज करेंगे और बड़े ही असानी से आपको 80 वीडियो के पास छोड़ देंगे दोस्तो अगर बात करें बस की तो आस पास के सहरों से यहां तक डिरेक्ट बस मिल जाएगी काफी सारे टूर एंड ट्रेवल्स वाले अपने बस सर्विस यहां तक चलाते हैं तो आप बस के माध्यम से भी बड़े असानी से यहां तक आ सकते हैं अगर वहीं आपका प्लान बाई फ्लाइट आने का है तो यहां पर लाल बहादू प्लाइट के माध्यम से भी यहां तक आ सकते हैं तो आपको कार पार्किंग में कोई परसानी नहीं होगी आप अपने खुद की कार से भी आ सकते हैं तो चली यह बहुत ही प्यारा और सा पर पुरा कर से भी आ सकते हैं हम लोग पहुँच चुके हैं बनारस अब हम लोग बात करते हैं रुखने के लिए होटल यह धरमसाला कहां पर लेना चाहिए दोस्तों ऐसे तो पूरे बनारस में होटल यह धरमसाला बने हुए हैं आप कहीं पर भी रुख सकते हैं लेकिन मैं आपको एड़वाज करूंग अगर धरमसाला की रेट की बात करें तो 600 रुपे से स्टार्ट हो जाती है वहीं पर होटल की रेट की बात करें तो स्टार्टिंग 1000 रुपे से हो जाती है और आप अगर अंदर गली के ओर जाते हैं तो आपको सस्ते में होटल या धरमसाला देखने को भी मिल सकते हैं तो आ अच्छा सा होटल लेके कुछ देर अराम करेंगे तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर दर्शन कैसे करें तो गोदालिया चौरहाद सहीं सामने अंदर की तरफ गंगा घाट के लिए रस्ता जाता है यहाँ पर आप मा गंगा के पावनजल में असनान कर सकते हैं सा दूसरा विस्वनात गली से और फिर गोदालिया चौरहा से जाता है जोस्तो मैं एडवाइस करूँगा कि गेट नमर 3 या 4 से जाएं क्योंकि इसमें कम भीरवार रहती है वहीं मंदिर में आप सीग्र और सुमम दर्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पर सुगम काउंटर भी वाना हुआ है इसमें 300 रुपे का पर पर्शन चार्ज करते हैं और बड़े अराम से आपको दर्शन करा देंगे और अगर भीरवार ज्यादा है तो आपको सुगम काउंटर में भी एक घंटे तक समय लग सकता है जोस्तों अगर किसी को चलने में परशानी है तो आप पर ड्रॉप कर देंगे वहीं मंदिर में आपको एलेक्ट्रोनिक वाच मॉइल फोन और कोई भी एलेक्ट्रोनिक आइटम ले जाना मना है तो आप जहां से परशाद लेंगे वहीं पर आपको काउंटर बना हुआ रहेगा जहां पर आप अपने फोन वाच जूते चपल लो बासकते हैं दोस्तो काफी और अदभूतं मंदिर बना हुआ है यहां पर महादेव सब्सकूर कर चरबार करें दर्सन करने के बाद अब को ओन में बातकर करते हैं वहादेश करने के वा घृरम कहां और नास के यहां इस्तित है आप यहां पे पैदल चलके भी जा सकते हैं या आप चाहे तो इरिक्सा भी कर लें दोस्तो कहते हैं महादेव जी के दर्शन करने के बाद आप वो काल भहरब जी का दर्शन जरूर करना चाहिए तभी आपका यह यात्रा पूरा होता है तो दोस्तो लाइन में लग कर यहां पर काल भ हैड़क जी का अधू दर्शन करेंगे की उसकी अंदर जाकि का पर लगय का दर्शन कर सकते हैं यहाँ पर ने-पाली मंदीर और पसुपतीनाथ मंदीर में दर्शन करेंगे यहां के बहुत ही ज्यादा परसीद मंदीर है यहां पर दर्शन करने के बाद में अव हम लोग चलेंगे सिरी भी सा लक्षी मंदीर में दर्शन करने दोस्तों यह मंदीर भी माता रानी के बहुत अदभूत मंदीर है य बोधी स्वाधिस्ट भोजन आपको यहाँ पर मिलेगा जोस्तो इन सभी मंद्रियों में दर्सन करने के बाद में अब हम लोग आ जाएंगे 10-100 मिन घाट पर जोस्तो बनारस को घाटों का सहर भी कहते हैं सभी घाटों का विशेश मनेताय भी हैं तो आप इन सभी घाटों का दर्सन करना चाहते हैं तो आप इन नाव के माद्याम से इन सभी घाटों का दर्सन कर सकते हैं नाव वाले आप से सेरिंग में 100 रुपे पर पर सन का चार्ज करेंगे करीब 40-45 घाट के आपको दर्सन कराएंगे वहीं आप चाहे तो परसनल बोट से भी जा सकते हैं इसमें आपको 800-1000 रुपे तक चार्ज करेंगे अगर आप सभी 84 घाट को दर्सन करना चाहते हैं तो इसमें आपको 1200-1500 रुपे तक चार्ज करेंगे दोस्तो बनारास में नौका वियार का experience काफी खास रहता है तो आप यहाँ पर आया तो नौका वियार जरूर करें यहाँ पर कु बहुती बीसेस मानेता हैं तो आप गंगा के इस पावनजल में नौका वियार जरूर करें जोस्तो साम को साथ बज़े दासा सुमें घाट पे भबे आर्ति का आयोजन भी किया जाता है साम को पांच बज़े से भीर आना सुरू हो जाता है बहुत से लोग घाट पर बैटके इस आर्ति का दर्शन करते हैं तो बहुत से लोग नाव पर भी बैटके इस आर्ति का अनन्द लेते हैं तो आप इस आर्ति में जरूर सामील होईए इस आर्ति का आनुमें बहुत ज़्यादा खास रहता है इसके अलावा ललीता घाट पर बने कोरीडोर के नजारे साम में बहुत संदार लगते हैं, तो आप साम के टाइम ललीता घाट पे भी जरूर आईए, जोस्तो साथी साथ साम को साथ बजे, आठ बजे और नौ बजे, ललीता घाट पे पंदर पंदर मिनट का लेजर सो भी होता है, आप इस लेजर सो का लुप्त जरूर उठाए, इसमें कासी सुबह हम लोग चलेंगे बनारस में जितने भी मंदीर है, सभी में दर्शन करने, जोस्तो अब हम लोग चलेंगे यहां से कुछ किलो मिटेर दूरी पे इस ती जो मंदीर है, वहाँ पे दर्शन करने, इन सभी जगर पे दर्शन करने का सबसे अच्छा तरीका है, आप आप आटो या इरिक साब बुक कर लें इसमें आपको सबी मन्दीर में घुमाने के साथ सार नात्वी कवर कर देंगे और सारा दिन घुमानी कआद्व जहां गहेंगे वहां पे ड्रॉय कर देंगे तुस्तों यह मतारानी के दर्शन करने के बाद अब हम लोग चलेंगे अपने अगली मंदिर तुलसी मानस मंदिर और स्री तृड़ी मंदिर में दर्शन करने बहुते भव्वे और दिवसेली में दोनों मंदिर बने हुए हैं यहां पर भी आ कि आप दर्शन कर अशिरवार पराफ कर सकते है यहाँ पर अच्छे से दर्सन करने के बाद में अब हम लोग चलेंगे संकर्ण मुचन अनुमान मंदिन में दर्सन करने, ये प्यारा सा अनुमान मंदिर बहुती पवित्र अस्थान है, यहाँ पर आते ही सभी भक्तों को कर्श्ट दूर हो जाते हैं, जोस्तách मंदिर के अंद 20 मनाथ मंदीर में दर्शन करने। जिससे बिगला मंदीर भी कहते हैं। जो बनाज हिंदू 20 विद्याले में इस्थित है। जो यह मंदीर भी काफी भव्बर बना हुआ है। मंदीर के अंदर काफी दिवयोधिय देपताओों के मुर्ति अस्ताफित भी… महादेव जी के दर्शन करने के बाद और भी सवी देवी देपताओं के दर्शन कर असिरवात प्राप्त कर सकते हैं, जोस्तो मंदिर के चारू और खुबसूरत पार्क भी बना हुआ है, जहां पे आप कुछ घंटे भी इस्पेन कर सकते हैं, जोस्तो बहुती आलोकी का स्था बश्रक ने हैं आप यहां पर दरशन करने जरूर आईयें यहां वर दरशन करने के बाद आप coach बने हुए हैं आप इन सभी में बहुत ही तरीकर दर्षन कर सकते हैं जोस्तो सारनात की इंटी टिकर 25 रुपे है जो कि आपको में गेट से मिल जाएगे एश्टूपा के चार ओर पार्क बना हुआ है जहां पे आप कुछ घंटे बैट कर ध्यान लगा सकते हैं जोस्तो यहां पर अच्छे से घुमने के बाद में अब हम लोग चलनगे महा मंदिर को भी एड जरूर करें यहां पर दर्सन कर आपको बहुत ही अच्छा लगेगा तो दोस्तो यह थे कुछ बनारस के परमुक मंदिर अगर आप बनारस आते हैं तो इन मंदिर में दर्सन करने जरूर जाएगे आपको यहां पे जाकि बहुत ही अच्छा लगेगा तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे खाने पीने की क्या वरस्ता रहती है तो बनायस अपने खान पान के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है आप यहाँ के फेमस टिक की लसी, चाट, कचोरी और बनारसी पान ड्राई कर सकते हैं इनके टेस्ट काफी अच्छे रहते हैं और खाने पीने के लिए यहाँ पे बहुत ही बरे और वियाईपी रेश्टूरेंट भी बने हुए हैं जहाँ पे आप अच्छे से खा भी सकते हैं इसके अलावा यहाँ पे आप स्टीट फूट को भी ट्राई कर सकते हैं इसके भी टेस्ट बहुती ज़्यादा खास रहते हैं तो बनायस में आपको खाने पिने की कोई भी कमी नहीं मिलेगी चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर आने का सबसे अच्छा समय कौन सा रहता है और आपको यहाँ पर कितने दिनों का टूर प्लान बनाना चाहिए दोस्तो ऐसे तो पूरे साल लाखो और करोरो भक्त यहाँ पर गूमने आते रहते हैं लेकिन मार्च, अप्रेल, मैं, जून और एस्पेसली सावन में यहाँ पर बहुती ज़्यादा भीर होती है तो आपके पास जब भी टाइम हो यहाँ पर दरसन करने आ सकते हैं बात करें कितने दिनों का आपको प्लान बनाना चाहिए तो मैं आपको एडवाइस करूँ है कम से कम दो दिन और एक रात का इस्टे ज़रूर करें जिससे आप बनारेस के सभी प्रमुक जगा को एक्स्प्लोर कर सकें तो दोस्तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं सबसे ज़रूरी कोशन बजेट की आप कितने बजेट में इस प्यारे आत्रा को पूरा कर सकते हैं इस बजेट में आपका होटल, फूड, टांस्पोर्टेशन खर्च और बोटिंग का खर्च इंकलूड है अगर आप इन प्लेशेज को घूमने के लिए टूर पैकेज के माध्यम से आना चाहते हैं और आप टूर डेज ओन नाइट का प्लान बनाते हैं तो टूर पैकेज वाले आपसे 5,000-6,000 तक चार्ज करेंगे जिसमें आपको होटल और प्राइवेट टेक्सी इंकलूड रहेगा और खाना आपको अलग से करना परेगा अगर आप बजट रेवलर हैं तो आप इस वीडियो के माध्यम से पचीस सो से तीन हजार के बजट में अच्छे से सभी प्लेसेज को कवर कर सकते हैं तो दोस्तो हमने इस वीडियो के माध्यम से हर छोटी बड़ी जनकाई देने की पूरी कोसिस की है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें और अपने दोस्तों या रिलेटिव को भी सेर करें अगर आप इस चानल पर पहली बार आया हैं तो इस चानल को सब्सक्राइब भी कर लें जिससे आपको हर अपडेट मिलती रहें तो चली ऐसे ही अगली वीडियो में मिलते हैं जैहिन जैभारत